Hello friends, welcome back to Ranikitchenzone. Friends, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए देख लेते हैं कुछ Amazing से kitchen के tips and hacks. पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए बढ़ते हैं सबसे पहले टिप की तरफ। तो देखिए इस तरीके से जब हम नींबू को यूज़ कर लेते हैं तो उसके छिलकों को नॉर्मली हम फेंकते ही हैं। आज इसको फेंकना नहीं है, आज इस पर थोड़ा सा बेकिंग सोडा और थोड़ा सा इस पर आधा चम्मच के आसपास विनेगर डाल देना है। और इसको यूज़ देखिए अपने टैप में करेंगे, क्योंकि कभी-कभी देखा होगा आपने कि इसका जो पानी का फ़्लो होता है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। देखिए रीज़न कुछ भी हो सकता है, जिनके घर पे हार्ड वाटर आता होगा इसकी वजह से भी ये ब्लॉक हो जाता है। साथ के साथ अगर कोई गंदगी होती है तो भी ब्लॉक होता है। तो नींबू को ना इस तरीके से रबड़ की हेल्प से इस पर लगा करके और पाँच दस मिनट छोड़ दीजिएगा। इसके बाद इसको हटाइएगा और अच्छी तरीके से इसी नींबू से इसको साफ़ करना है। आप देखेंगे कि जो भी ब्लॉकेज वगैरह होगी ना वो एकदम से खुल जाएगी। अब देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो यहाँ पे देखिए चश्मा ले लिया है मैंने। आजकल हम स्क्रीन का इतना ज़्यादा यूज़ करते हैं कि तकरीबन घर के सारे मेंबर को चश्मा लगा हुआ है और कई बार देखिए चश्मा गंदा होने की वजह से हमारी जो विजिबिलिटी होती है वो सही नहीं मिल पाती। तो इसके लिए देखिए वैसलीन ले लेना है और इसके जो ग्लास है ना इस पर लगा देना है। अच्छी तरीके से आगे पीछे लगा दीजिएगा। इसके बाद आपको कोई कॉटन का कपड़ा या तो आप इस तरीके से टिश्यू पेपर का भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। बिल्कुल हल्के हैंड से इसको धीरे धीरे रब करना है। आप देखेंगे कि अगर इसके ऊपर स्क्रैच भी पड़े होंगे ना तो वो भी धीरे धीरे हील हो जाएंगे और जो इसकी विजिबिलिटी होगी एकदम से क्लीन, एकदम क्रिस्टल क्लियर ये हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए जब कभी भी हम इस तरीके का रबर बैंड्स लगाते हैं तो कुछ टाइम के बाद ना इसका जो इलास्टिक होता है वो ख़राब हो जाता है। अब ख़राब होने की वजह से जो इसका ओरिजिनल शेप होता है ना वो सही नहीं होता है। जब बाल में लगाते हैं तो ढीला हो जाता है। तो इसको ठीक करने के लिए देखिए सिंपल सी टिप है, आप ग्लास में रबड़ को डाल दीजिए और इसके बाद इसके ऊपर एकदम खौलता हुआ गर्म पानी डालिए। जैसे ही आप इसके ऊपर एकदम गर्म पानी डालेंगे ना, आप देखेंगे कि जो ये रबड़ बैंड है अपना जो ओरिजिनल शेप है ना वो बिल्कुल होल्ड कर लेगा। एकदम आजमाई हुई टिप है और ये हंड्रेड टेन परसेंट वर्क करता है। अब से इस तरीके के जो रबड़ होंगे आप उसको फेंकिएगा नहीं, ये टिप ज़रूर फॉलो करिएगा। और अगर आपको टिप अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने अनुभव नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास एक बॉटल है, ये छोटी वाली कोल्ड ड्रिंक की बॉटल है। तो मैंने इस तरीके से ले लिया इसको और अब देखिए इस पे ना मार्क कर लेना है। जैसा मैं मार्क कर रही हूँ आप ध्यान से देख लीजिए, सेम आपको इसी तरीके से इसको मार्क कर लेना है और मार्क करने के बाद इस तरीके से इसको कट कर लेना है।
तो आप इसको ना किसी शार्प नाइफ से कट करेंगे या फिर चाकू को गर्म करके कट करेंगे ना, अच्छे से ये कट हो जाएगा। अब देखिए कुछ इस तरीके का शेप हमें मिला है। तो ये जो कट वाला पार्ट था ना, उसको इस बॉटल के नीचे से लगा देना है। तो ये बहुत ही अच्छा सा एक होल्डर बन करके रेडी हो जाएगा। अब इसके ऊपर मैं एक कैप लगा रही हूँ। कैप को छेद कर लेना है थोड़ा सा चाकू गर्म करके, और बिल्कुल आप अपने अकॉर्डिंग छोटा बड़ा जैसा आपको चाहिए आप इसमें होल कर सकते हैं। तो देखिए मैंने बहुत ज़्यादा बड़ा और बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं किया है, मीडियम साइज़ का किया है। अब देखिए एक बहुत ही प्यारा सा फैनल बन करके रेडी हो गया है, क्योंकि आजकल के घर में ना बहुत कम देखने को मिलता है कि फैनल ख़रीदा जाता है। तो आप इस तरीके से बनाएं और यूज़ करें। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो देखिए पूजा रूम में मेरी आदत है कि मैं इस तरीके से एक दिया ज़रूर रखती हूँ, जिसमें कि जितने भी वेस्टेज होते हैं लाइक माचिस की तीलियाँ या फिर इस तरीके के जो कॉटन की बत्तियाँ होती हैं उनको इकट्ठा कर लेती हूँ। तो देखिए इसका भी यूज़ है, आप इसको भी वेस्ट समझ करके फेंकिएगा नहीं। सबसे पहले तो जितनी भी तीलियाँ थी ना मैंने उसको चुन लिया है और दो चार इसमें छोड़ दिया है मैंने। इसके बाद देखिए इस पर ना कपूर डाल देना है क्रश करके, साथ के साथ पाँच छः लौंग डाला है मैंने। अब इसको अच्छे तरीके से ना जला देना है। जैसे ही आप जलाएंगे आप देखेंगे कि आपके घर में एक बहुत ही प्यारी सी खुशबू उड़ेगी और साथ के साथ जो नेगेटिविटी होगी ना वो तो दूर होगी ही। अच्छा यहाँ पे देखिए आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जो बत्तियाँ हैं ना वो ऑलरेडी घी में या फिर तेल में डूबी हुई हैं, तो ये इसको जलाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। अब देखिए मैंने इसको जला करके और मैं अपने पूरे घर में, घर के कोने-कोने में इसको मैंने घुमाया, जिससे जितने भी मक्खी मच्छर छुपे होंगे ना वो एकदम से भाग जाएंगे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो यहाँ पे देखिए झाड़ू ले लिया है मैंने। कई बार ऐसा होता है ना कि जब हम झाड़ू लगाते हैं तो घर में बाल बहुत दिखते हैं और ये जो टाइम चल रहा है ना ह्यूमिडिटी का है, तो अच्छे-अच्छे लोगों के भी हेयर फॉल होते हैं और जब झाड़ू लगाओ या फिर पोछा लगाओ तो बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है बालों से। तो आप जब कभी भी झाड़ू लगाएं तो झाड़ू के ऊपर इस तरीके से टेप ज़रूर लगा लीजिए। ये हेल्प कैसे करेगा? तो देखिए जब इसके ऊपर हम इस तरीके से चिपका देंगे ना तो ये जितने भी बाल होंगे उसको बहुत ही अच्छी तरीके से अपने तरफ इकट्ठा करेगा, अपने तरफ होल्ड कर लेगा और जो घर में इधर उधर बाल उड़ने की समस्या होती है ना वो बिल्कुल भी नहीं होगा। आपको झाड़ू पोछा करने में भी कन्वीनियंट होगा। तो ये टिप तो मेरे लिए बहुत काम की है, क्योंकि मैं बाल से बहुत ज़्यादा इरिटेट होती हूँ और मैं सबको यही एडवाइस करती हूँ कि एक जगह बैठ करके बाल को झाड़ लें। इसके बाद जितने भी बाल आपको लग रहा है कि आपके आसपास घूम रहे हैं उनको इकट्ठा कर लें। तो देखिए हमने इस झाड़ू से इसको झाड़ा तो देखिए कितना ज़्यादा इसमें बाल इकट्ठे हो गए। तो मेरे ख्याल से तो बहुत अच्छी टिप है, आप एक बार ज़रूर इसको यूज़ करके देखिएगा।
अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए इस तरीके से जब दूध का बर्तन खाली हो जाता है ना तो उसमें मलाई इकट्ठी हो जाती है। तो इसको साफ़ करने के लिए बहुत अच्छा सा टूल है जिसको मैं आपको शेयर करने वाली हूँ। देखिए इस तरीके से अगर स्पून का यूज़ करते हैं ना तो वो इतना कन्वीनियंट नहीं होता है, इतनी सफाई से नहीं निकलता है जितना कि इस तरीके से एक पुराने चाकू को यूज़ करेंगे तो निकालेगा। देखिए बहुत ही आसान होता है इससे मलाई को खुरचना और खुरच करके निकालना। तो ये मेरी खुद की पर्सनल टिप है, अगर आपको पसंद आई एक बार यूज़ ज़रूर करिएगा। अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। तो इस तरीके से मैं तो दूध का बर्तन एकदम से खाली कर देती हूँ, जिससे ना इसको धोने में भी काफ़ी कन्वीनियंट होता है, ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। नेक्स्ट टाइम से ये टिप ज़रूर यूज़ करिएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास कुकी पड़ी हुई हैं और कुकीज़ में ना सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि ये एयर को बहुत जल्दी एब्जॉर्ब करता है और जिसकी वजह से ये ख़राब हो जाता है, सिल जाता है और सिलने के बाद ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो जब कभी भी आप इस तरीके के कंटेनर में आप भरें इस तरीके की कुकीज़ को, तो साथ में एक चम्मच चीनी ज़रूर डाल दें, जो इसको बहुत ही अच्छी तरीके से प्रिवेंट करेगा। इसके अंदर जितने भी मॉइस्चर होगा उसको एब्जॉर्ब कर लेगा और जो आपकी कुकीज़ है वो एकदम से क्रंची बनी रहेगी। तो होप करती हूँ कि ये भी छोटी सी टिप है आपको काम आएगी। तो डे टू डे लाइफ में इन सब छोटे छोटे tips and tricks को ज़रूर फॉलो करिएगा। फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, अच्छी लगी तो लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कौन सी टिप आपको सबसे अच्छी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। यहाँ तक बने रहने के लिए और वीडियो को फुल वॉच करने के लिए लॉट्स ऑफ thanks. आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं कल एक और नई वीडियो के साथ। तक लिए बाय बाय एंड टेक केयर।